हाय, मैं हूं योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
Bollywood actor Aditya Roy Kapur upcoming film Om the battle within में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म की अनाउंसमेंट काफ़ी टाइम पहले हो चुकी थी। कुछ समय पहले ही इस फिल्म का एक पोस्टर सामने आया है, जिसके चलते इस फिल्म का बज़ और भी ज़्यादा बढ़ चुका है। हाल ही में ही ऐसी खबरें सामने आ रही थी कि आदित्य रॉय कपूर के साथ इस फिल्म में फीमेल मेन लीड में नजर आने वाली हैं दिल बेचारी एक्ट्रेस संजना। ये एक out and out action film होगी। बता दें कि इस फिल्म में जैकी श्रॉफ भी नजर आएंगे। इस फिल्म में जैकी श्रॉफ आदित्य रॉय कपूर के पिता का रोल निभाते हुए नजर आने वाले हैं। इस फिल्म की शूटिंग जैकी श्रॉफ मार्च तक खत्म कर देंगे और ये फिल्म अगले साल समर्स में रिलीज होने के लिए बिल्कुल रेडी है। वेब और डिजिटल प्लेटफॉर्म में आए दिन कोई ना कोई बॉलीवुड स्टार के डेब्यू की खबर सामने आती रहती है। कुछ समय पहले ऐसा बताया जा रहा था कि Shahid Kapoor finally web series में अपना डेब्यू देने जा रहे हैं। जी हाँ, राज और डी के अमेजॉन पर एक वेब सीरीज बनाने जा रहे हैं और इस वेब सीरीज में शाहिद कपूर नजर आने वाले हैं। शाहिद कपूर के साथ साथ इस वेब सीरीज में विजय सेतुपति, राशि खन्ना, अमोले गुप्ते भी नजर आएंगे। बता दें कि शाहिद कपूर की इस अमेजॉन प्राइम वेब सीरीज का नाम सनी होगा, जिसमें शाहिद कपूर सनी का किरदार निभाते हुए नजर आने वाले हैं। इस वेब सीरीज की शूटिंग इस हफ्ते से शुरू होने जा रही है गोवा में। बायोपिक्स का ज़माना इन दिनों बॉलीवुड में काफ़ी ट्रेंड कर रहा है। आए दिन कोई ना कोई बायोपिक की खबर और न्यूज़ सामने आती रहती है। वहीं पब्लिक भी बायोपिक्स देखना काफ़ी पसंद करते हैं क्योंकि ये रियल लाइफ पर आधारित होते हैं और लाइफ के रियल स्ट्रगल्स इसमें दर्शाए जाते हैं, जिसे देखना पब्लिक और भी ज़्यादा पसंद करती है। बता दें कि आमिर खान फाइनली एक बायोपिक पर काम कर सकते हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि बॉलीवुड एक्टर आमिर खान काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं गुरु दत्त की बायोपिक करने में। वहीं अगर सब कुछ सही रहा तो ऐसा बताया जा रहा है कि आमिर खान जल्द ही गुरु दत्त की बायोपिक पर काम करना शुरू कर सकते हैं। फिलहाल तो आमिर खान अपनी अपकमिंग फिल्म लाल सिंह चड्ढा के रिलीज को लेकर काफी ज्यादा सुर्खियों में बने हुए हैं। बॉलीवुड के one of the most it couple माने जाते हैं वरुण धवन और उनकी गर्लफ्रेंड नताशा दलाल। फाइनली दोनों की शादी हो चुकी है और दोनों की शादी के चलते वरुण धवन ने अपने सोशल मीडिया पर कुछ पिक्स भी शेयर की। वरुण धवन और नताशा दलाल की जोड़ी सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रही है। बताया जा रहा है कि शादी तो काफ़ी अच्छी खासी हो गई, लेकिन अगले हफ्ते वरुण धवन और नताशा दलाल एक ग्रैंड रिसेप्शन प्लान कर रहे हैं और ये रिसेप्शन मुंबई में होने जा रहा है, जिसमें बड़े-बड़े सितारे नजर आएंगे बॉलीवुड के। फिलहाल तो वरुण धवन और नताशा दलाल की शादी की फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड कर रही हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर इन दिनों अपनी upcoming film good luck Jerry की शूटिंग में बिजी चल रही थी। जाह्नवी कपूर ने इस फिल्म की शूटिंग शुरू की ही थी कि इस फिल्म की शूटिंग रोकनी पड़ी फार्मर्स के प्रोटेस्ट के चलते। सिचुएशन थोड़ी ठीक हुई ही थी कि जाह्नवी कपूर ने इस फिल्म की शूटिंग दोबारा से शुरू की, लेकिन हाल फिलहाल में ही फार्मर्स का प्रोटेस्ट एक बार फिर चालू हो गया, जिसके चलते अब जाह्नवी कपूर की इस फिल्म की शूटिंग दोबारा से हॉल्ट पर रख दी गई है। इसके अलावा जाह्नवी कपूर और कोई प्रोजेक्ट्स पर काम नहीं कर पा रही हैं क्योंकि उनकी दूसरी फिल्म दोस्ताना टू भी हॉल्ट पर रखी गई है, क्योंकि दोस्ताना टू का जो नेक्स्ट स्केड्यूल था वो यूके में शूट होना था, लेकिन कोरोना वायरस स्ट्रेन के चलते अब ये शूट पॉसिबल नहीं हो पाएगा, जिसके चलते ये फिल्म भी डिले हो चुकी है। अजय देवगन, रकुल प्रीत और सिद्धार्थ मल्होत्रा, इन तीनों का ट्रायो नजर आने वाला है हमें एक नई फिल्म में। इस फिल्म का टाइटल है thank God. इस फिल्म की अनाउंसमेंट कुछ समय पहले ही हुई थी। इस फिल्म के चलते कुछ पिक्चर्स भी सामने आ रहे थे जब इस फिल्म का मुहूर्त रखा गया था। बता दें कि अजय देवगन और सिद्धार्थ मल्होत्रा ने तो ऑलरेडी इस फिल्म की शूटिंग शुरू कर ही दी है, लेकिन कल से रकुल प्रीत सिंह ने भी इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर ली है। इस ट्रायो को हम पहली बार साथ में देखेंगे, लेकिन पहले भी रकुल प्रीत ने अजय देवगन के साथ दे दे प्यार दे में काम किया है। वहीं दूसरी तरफ हमने रकुल प्रीत को सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ भी अय्यारी फिल्म में काम करते हुए देखा है। इन दिनों ओटीटी प्लेटफॉर्म का जो क्रेज है वो बढ़ता ही जा रहा है और आए दिन कोई ना कोई वेब सीरीज या फिर वेब फिल्म की अनाउंसमेंट होती रहती है और स्पेशली बॉलीवुड एक्टर्स भी काफ़ी अच्छे से जुड़ चुके हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म से, जिसकी वजह से अब ओटीटी प्लेटफॉर्म का जो डिमांड है वो और भी ज़्यादा बढ़ चुका है। बता दें कि एक नया डिजिटल प्रोजेक्ट हमें देखने को मिलेगा। इस प्रोजेक्ट में अनिल कपूर, फातिमा सना और हर्षवर्धन कपूर नजर आने वाले हैं। ये जो प्रोजेक्ट है वो नेटफ्लिक्स प्लेटफॉर्म के लिए होगा। इस प्रोजेक्ट का नाम है थार। इस प्रोजेक्ट की शूटिंग शुरू हो चुकी है राजस्थान में। बता दें कि इस प्रोजेक्ट को डायरेक्ट करने जा रहे हैं राज चौधरी। कुछ समय पहले ही ऐसी खबर सामने आई थी कि Katrina Kaif और विजय सेतुपति की जोड़ी हमें एक ही स्क्रीन पर नजर आने वाली है। बता दें कि अब इस फिल्म से एक नया अपडेट सामने आया है। बताया जा रहा है कि ये फिल्म एक थ्रिलर फिल्म होगी, out and out thriller film होगी और इस फिल्म का जो ड्यूरेशन होगा वो 90 मिनट्स का होगा विदाउट एनी इंटरवल। जी हाँ, 90 मिनट्स के ड्यूरेशन में कोई इंटरवल नहीं होगा। वहीं इस फिल्म को बनाने जा रहे हैं श्री राम राघवन। इसके अलावा फिलहाल Katrina Kaif अपनी अपकमिंग फिल्म फोन बूथ की शूटिंग कर रही हैं। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म है। इसमें Katrina Kaif एक घोस्ट का रोल प्ले करने जा रही हैं। इस फिल्म में सिद्धांत चतुर्वेदी और ईशान खट्टर भी नजर आने वाले हैं Katrina Kaif के साथ।
फाइनली नताशा दलाल और वरुण धवन की शादी हो चुकी है। ये एक ऐसे बी टाउन कपल थे जिनकी शादी का इंतजार पूरी दुनिया को ही था, स्पेशली बॉलीवुड के फैंस को। अब दोनों की शादी हो चुकी है और वरुण धवन ने भी अपने सोशल मीडिया पर शादी के पिक्चर्स शेयर किए। वहीं सोशल मीडिया पर वरुण धवन और नताशा दलाल की शादी के वीडियोस और फोटोज भी बहुत तेजी से वायरल हो रही हैं। बता दें कि अगले हफ्ते एक रिसेप्शन भी होने वाला है मुंबई में, जिसकी ग्रैंड प्लानिंग में जुट चुके हैं वरुण धवन और नताशा दलाल। इसके अलावा अगर हम उनकी हनीमून की बात करें तो ऐसा बताया जा रहा है कि जल्द वरुण धवन और नताशा दलाल टर्की में अपना हनीमून मनाने के लिए रवाना होंगे और नताशा दलाल ने पूरी पैकिंग और प्लानिंग भी कर ली है। बॉलीवुड एक्टर akshay kumar अपनी फिल्म बच्चन पांडे की शूटिंग में इन दिनों काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रहे हैं। इस फिल्म में akshay kumar के साथ साथ जैकलीन फर्नांडिस, kriti sanon, अरशद वारसी भी नजर आने वाले हैं। बता दें कि इस फिल्म से आए दिन कोई ना कोई अपडेट सामने आता रहता है। वहीं सेट से कुछ समय पहले akshay kumar के कुछ पिक्चर्स भी सामने आए थे जो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव थे। बता दें अब इस फिल्म की रिलीज को लेकर कुछ अपडेट सामने आया है। ऐसा कहा जा रहा है कि ये फिल्म अगले साल 26 जनवरी 2022 यानी कि रिपब्लिक डे में रिलीज होगी।
आज के लिए इतना ही। बॉलीवुड के लेटेस्ट न्यूज और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.